नमस्कार दोस्तों, श्वागत है आपका हमारे आचार जागेंद्र मिस्रा श्यनल पर दोस्तों आज हम बात करेंगे आज के मिधम राज की दनिक रास्फल के बारे में लेकन उससे पहले बात करें आज के पंचांग के बारे में एक नवंबर दोहजार तेस बुद्धवार का दिन है और कार्थिक मास के कृष्ण पक्षी आज चतूर्थी दिती है नचत्र है आज मरग शिरा अभजीत मुहूर ताज दुपहर एक जारा बच के उनतिस मिनट से लेके दुपहर बारा बच के बतिस मिनट तक रहेगा शूर उदय होगा आज शूबह है छे बच कर सत्रह मिनट पे चंद्रमा की आज इस्तिती रहेगी ब्रसव राशी पर आज का अशुब काल कर्शमे रहेगा तकरीवन दुपहर एक बच कर दो मिनट से लेके दुपहर दो बच कर पांच मिनट तक रहेगा इस अशुब काल में कोई भी सुब और नएकार की सुरुवात ना करेने तो विखन वाधाई आशकती है अब बात करते हैं आज के मित्वन राश की दनिक रासवल की और यह प्रड़क्शन चंद राशी पर धारी थै मित्वन राश कातकों आज नौकरी में प्रमोशन की योग बनेंगे पद प्रतिष्ठा मानसमान की प्राप्ती होगी तथा बिजिनस व्यापार में दिन दुगनी राश चोगनी तरक्की होगी बताना चाहेंगे आपको मिथुन राश्ट के जात्र के जात का प्रत भी है तो जो शुहागिन मैलाएं हैं आज करवा छूथ का ब्रत रखेंगे आज का दिन बहुत ही शुब योग, बहुत ही दुरलब योग भी बन रहे हैं जो मितुन राश्ट के जातिकाएं हैं वो अपने पती के लंबी उम्र के ले करवाचात कबरत रखेंगी आज शुर उदय यानि की चंद्र उदय होगा रातरी आठ बच के बारा मिनट पे और चंद्रमा के पूजा का शुब महुरत होगा शाम पाच बच कर 36 मिनट चले के साम 6 बच कर चोमन मिनट तक इसमें पूजा करें तो दोस्तों बता दे मेथुन राशतकों के आज बहुत ही दूलब शुबशयों के कई शुब योगों का निर्मार हो रहा है निश्ची तोर पे आज लाब की योग बने रहेंगे बिजनेस ब्यापार में आपको कई तरह के धन योग और अच्छे लाब की योग बने रहेंगे बिजनेस ब्यापार में दिन दुगनी बढ़ेगी इनकी तरक्की और साती सात रुको वो फसाव धन प्राप्त होगा आज आपके इनकम में तेजी से बढ़ोतरी होगी जो कार अभी तक रुके हुए थे वो कार पूरे होगे बैंक बैलेंस बढ़ेगा बैंक से आज आपके लोन बगार मंजूर हो सकते हैं जिससे आपकी आर्थे किस्ति और बित्ती मामलों काफी मजबूती देखनों को मिलेगी पत पतनी की बीच आज सामंजस बनी रहेगी क्योंकि आज की दिन बहुत ही अच्छा रहेगा निशित और रुपए आज इनकी शुवयोगों को निर्मार होगा पतनी से सहयोग की प्राप्ती और पती के प्रती प्रेम बढ़ेगा पतनी का और एक दुसरे के साथ सहयोग की भामना रहेगी आज का दिन बहुत ही शुवयोग बन रहा है क्योंकि आज करवा चौद का ब्रत भी है तो आज चांद को देखकर अपने पती के हाथों से यनि की जरूर पानी पियें चंद्रमा को जल देने वाले करवे में जरूर आज यनि की चावल दोध कच्चा और मिस्त्री डाल कर जरूर उन्हें जल देबिशेश लाब होता है आज शुरवाद मिलता है बता दे कि आज कि दिन यात्रा की योग बनेंगे जैसे कि बिदेश की यात्रा कर सकते हैं और जो लोग बिदेश जाना चाहते उनके लिए काफी अच्छा रहेगा साथी जो इस्टुडेंट हैं जो विद्यारती हैं उनके लिए बहुत अच्छा रहेगा कमपटीशन और परतोगी परिच्छे में आज भाग लेने का मौका मिलेगा आज उत्तम फलो की प्राप्ति होगी बड़े बुजरोगों का आश्रवाद मिलेगा किशी मित्र के द्वारा धन की प्राप्ति होगी शाती प्रेम जीवन में खुश्या लब लाइप अच्छी रेगी बैवाहिक जीवन काफी शुक में रहेगा शंतान की प्राप्ति की योग बन रहे हैं शंतान को लेकर आज बड़ी खुशकबरी और गुड़नोश प्राप्त होगी तो वही शिक्ष में सुधार होगा कमपटीशन परतों की परिच्छे में लाब होगा कोई रियल्ट आना है तो निश्चित और प्यापके पक्ष्मी आएगा इंटर्व्य देशकते हैं स्वास्त उत्तम रहेगा स्वास्त के प्रतिया थोड़ा सध्यान रखेगा खानपिन की चीज़ें में द्यान के किशी को उधार करज आज की दिन ना दें किशी से बहस वाजी न करें किशी के बहकावी में आकर कहीं पर भी धन इनिवेश्ट ना करें आज मित्रों के द्वारा और साथी किसी रिष्टेदार को जार धन कलाब होगा और समाज से भी रहेंगे घर में कोई उस्साव कारकरम होगा अब यहाई जात्कों की विवाह की योग रिष्टे आएंगे तो वहीं आज राजिनितिक छेत्रों में आपका दबदबा कायम रहे भाई बहनों का स्वयोग प्राप्त होगा और माता पिता का भी सपोर्ट प्राप्त होता होना जराएगा आज आपका शुब रंग रहेगा हरा भाग साथ निवारा तकरीवन आपका 80% शुब अंग रहेगा नौ तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें और सेर करें और चानो